नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Italy के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो कैपिटल है वो आपको इसके मेन लैंड पर मिलेगी, that is रोम। लेकिन इसके अलावा इसके बहुत सारे आइलैंड्स भी हैं, जैसे कि आपने सिसिली आइलैंड के बारे में सुना होगा, वो आपको इधर मिलेगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पर ये जो कोर्सिका है ये फ्रांस का आइलैंड है, नॉट Italy's. तो यहाँ पर क्या हुआ है, Italy के अंदर एक पॉलिटिकल टेंशन हो गया है, वहां पर क्राइसिस आ गया है। वो क्या है कि उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं Giuseppe Conte, उन्होंने यहां पर रेजिग्नेशन दे दिया है। Italy's PM Conte resigns as government crisis intensifies. तो यहां पर मैं आपको दोस्तों बताऊंगा कि Italy के अंदर एग्जैक्टली चल क्या रहा है, क्योंकि बाहर के देशों के बारे में उतना ज्यादा हमें पता नहीं हो पाता उसकी पार्लियामेंट्री सिस्टम कैसे फंक्शन करती है, कितने सीट्स हैं, क्यों रिजाइन देना पड़ गया, आगे क्या होगा, इन सब के बारे में शॉर्ट में हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप UPSC की तैयारी करना चाह रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर देखते हैं दोस्तों सबसे पहले हुआ क्या है। Italy के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इनका नाम है Giuseppe Conte. अब ध्यान रखिएगा ये जी लिखा हुआ है लेकिन जे से प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ गई है। उनको ऐसा लगता है कि जो बिल वगैरह पास करा सकते हैं वो पार्लियामेंट से, वो नहीं किया जाएगा क्योंकि एक काफी बड़ी कोएलिशन की सरकार है। Don't worry, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो बेसिक यहां पर इल्जाम उनके ऊपर यह लगाया गया है, जो प्रॉब्लम आ रखा है आपने देखा होगा कोविड नाइनटीन क्राइसिस के समय काफी तेजी से जो केसेस हैं वो आपको बढ़ते हुए देखने को मिला होगा पूरे कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बीच में। इनफैक्ट यहां पर चाइना के बाद सबसे तेजी से नंबर इंक्रीज हो रहा था एक समय Italy के अंदर। तो वो तो एक प्रॉब्लम थी, उसके साथ साथ यहां पर जो रिसेशन आ चुका है Italy के अंदर काफी बड़ा, नौ परसेंट दस परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, इकोनॉमिक रिकवरी नहीं हो पा रही है। इन सारी चीजों को देखते हुए जो पॉलिटिकल पार्टीज उनको सपोर्ट कर रही थी उन्होंने सपोर्ट यहां पर ले लिया है और इसी की वजह से आप देख सकते हो ट्यूसडे मॉर्निंग को जो कांते हैं उन्होंने कैबिनेट मीटिंग में इंफॉर्म किया अपने मिनिस्टर्स को कि हम यहां पर रेजिग्नेशन देना चाहते हैं और वहां के जो प्रेसिडेंट हैं सर्जियो मातरेला उनको यहां पर रेजिग्नेशन दे दिया गया है। लेकिन क्वेश्चन आता है कि उन्होंने खुद से रेजिग्नेशन क्यों दिया। तो मैं आपको बता दूं कि जो कोएलिशन की सरकार है वो भारत के अंदर ही नहीं, अगर आप बाहर के देशों में देखोगे वहां पे तो और ज्यादा आप लोग आपको कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलेगा। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं यहां पर ये जो पूरा पार्टनरशिप है जिस कोएलिशन के थ्रू Giuseppe Conte यहां पर प्राइम मिनिस्टर बने हैं वो आप देख पाओगे तो एक काफी बड़े कोएलिशन के तौर पर बनाया गया है। सबसे बड़ी जो पार्टी है वहां पर वो है आपका एम फाइव एस। यहां पर आप देख पाओगे, मैं आपको दिखाता हूं जो पूरा लेजिस्लेचर है, जैसे कि हमारे देश के अंदर बाई कैमरल है, लोअर हाउस अपर हाउस, वैसे ही आप देख पाओगे यहां पर भी आपको दो हाउस मिलेगा। जो अपर हाउस है उसको सेनेट कहा जाता है, जो लोअर हाउस है Italy के अंदर उसको कहा जाता है चैम्बर ऑफ डेप्यूटीज। तो यहां पर आपको पता होगा कि जब सरकार बनानी होती है तो अपर हाउस के बल पर नहीं, जो लोअर हाउस में मेजॉरिटी होती है तब यहां पर बनाया जाता है।
अपर हाउस में अगर आप देखोगे सेनेट के अंदर तो 321 सेनेटर्स हैं, बाकी यहां पर देख सकते हो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है वो है आपका lower house, that is chamber of deputies. तो चैम्बर ऑफ डेप्यूटीज में आप देख सकते हो दोस्तों यहां पर टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 630। जी हां, इतना छोटा देश है Italy, वहां पर 630 सीट्स हैं, जिसमें आप देखोगे सबसे बड़ी जो पार्टी है एम फाइव एस इसको कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म आप देख सकते हो पॉपुलिस्ट फाइव स्टार मूवमेंट, ठीक है। तो ये आपकी एक पॉपुलिस्ट पार्टी है। इसके अलावा पीडी, that is यहां पर आप देख सकते हो एक सेंटर लेफ्ट डेमोक्रेटिक पार्टी है, पीडी डेमोक्रेटिक लेफ्ट पार्टी है, सेंट्रल लेफ्ट कहा जाता है। इनके पास 93 सीट्स हैं। तो इनको मिलाकर, सबको मिलाकर यहां पर आप देख सकते हो कुछ, कुछ पार्टीज के द्वारा सपोर्ट किया जाता है। तो ओवरऑल उनके पास जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है वो आपका 299 प्लस 24, इन दोनों को मिलाकर यहां पर उनके द्वारा सरकार चलाई जा रही थी। एंड इनफैक्ट यहां पर एक शॉकिंग मैं आपको खबर देता हूं कि वो किसी भी पार्टी के मेंबर नहीं है। ये जो आप देख रहे हो ना यहां पर, वो किसी पार्टी के मेंबर ही नहीं है, वो एक टेक्नोक्रेट है जो कि इलेक्ट सेलेक्ट किया गया था एम फाइव एस के द्वारा, जो सबसे बड़ी पार्टी है यहां पर, उन्होंने एक टेक्नोक्रेट को सेलेक्ट किया था। अब देखिए टेक्नोक्रेट क्या होता है, जैसे कि आपको याद होगा 1991 में मनमोहन सिंह को, अ, जो है, अ, फाइनेंस मिनिस्टर बनाया गया, तो वो टेक्नोक्रेट थे। टेक्नोक्रेट वो होता है जो जिसको पर्टिकुलर फील्ड में नॉलेज होता है, जैसे कि डॉ-, अ, एस जयशंकर साहब जिनको फॉरेन मिनिस्टर बनाया गया इस समय प्रेजेंट गवर्नमेंट में, तो वो टेक्नोक्रेट हो गए। तो वैसे ही ये जो कांते की हम बात कर रहे हैं, जोसेपे कांते, वो एक टेक्नोक्रेट है जिसको बाहर से लाकर, मतलब वो फुल टाइम पॉलिटिशियंस नहीं थे, तो उनको यहां पर सेलेक्ट किया एम फाइव एस, जिनके पास सबसे ज्यादा नंबर ऑफ सीट्स है, और तब जाकर ये पूरी सरकार बनी थी। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो यहां पर एक और छोटी सी पार्टी है जो उनको सपोर्ट कर रही थी, इसका नाम है यहां पर इटालिया वाइवा। तो इनको जो लीड किया जा रहा है, इस, इस पार्टी के जो मेंबर हैं वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं मैटियो रेंजी, उन्होंने सपोर्ट किया था इस पूरे कोएलिशन को, लेकिन आगे चलकर उन्होंने विड्रॉ कर लिया। बेसिकली उन्होंने क्रिटिसाइज किया कि जो कांते हैं वो अच्छे से कोविड नाइनटीन को हैंडल नहीं कर पाए और जिस तरह की इकोनॉमिक रिकवरी का प्लान लाना चाहिए था उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि उनके समय में जब वो प्राइम मिनिस्टर थे रेंजी, उन्होंने काफी कोशिश किया था कि एक बड़े रिफॉर्म्स लाए जाए, लेकिन वो भी वहां पर नहीं ला पाए थे, अगेन because of coalition. तो यहां पर एक ये चीज बताया जा रहा है कि उनका एक पर्सनल एम्बिशन भी है। इन सभी चीजों को देखते हुए रेंजी ने क्या किया था, अ, अ, पिछले महीने यहां पर रिज-, अ, जो है अपना सपोर्ट ले लिया था। सपोर्ट लेने की वजह से यहां पर क्या हुआ कि जो आपका लोअर हाउस है वहां पर तो मेजॉरिटी नहीं गई, अभी भी मेजॉरिटी है, ध्यान रखिएगा, लेकिन जो सेनेट है वहां पर से मेजॉरिटी चली गई थी। तो यहां से मेजॉरिटी चली गई, लेकिन आपको पता होना चाहिए जो बिल पास कराना है उसके लिए लोअर हाउस और अपर हाउस दोनों जगह से बिल पास कराना था। तो कांते को यह लगा कि अगर मैं यहां पर सरकार में बना भी रहता हूं, क्योंकि लोअर हाउस में अभी भी मेजॉरिटी है, लेकिन अपर हाउस में बिल पास नहीं हो पाएगा शायद। तो एक तरह का आप कह सकते हो कि यहां पर एक स्ट्रैटेजिक मूव के तौर पर उन्होंने पहले ही रेजिग्नेशन दे दिया। तो ध्यान रखना है आपको, यहां पर लोअर हाउस में उनकी मेजॉरिटी नहीं गई है, यहां पर अभी भी जो पार्टीज उनको सपोर्ट कर रही थी वो कर रही हैं, लेकिन यहां पर उनको लगा कि क्योंकि मेरी अपर हाउस के अंदर मेजॉरिटी चली गई है तो यहाँ पर हम बिल पास करा ही नहीं पाएँगे जितने भी हमें जो चीज करना है। इसके लिए हम पहले ही रेजिग्नेशन दे देते हैं ताकि जो लोगों का सपोर्ट है वो मुझे मिल पाए और मैं लोगों के सामने जाऊँ और एक नए सरकार लेकर आ सकूँ, लोग हमें वोट, वोट करें। तो ये पूरा मामला है दोस्तों जिसकी वजह से अभी रेजिग्नेशन दिया गया है Italy के प्राइम मिनिस्टर का। I hope कि ये चीज समझ में आ गया होगा। लेकिन मैं आपको बताऊँ, अगर आप Italy के इलेक्शंस को वहाँ की चीजें अगर कवर कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि 2019 में भी उन्होंने रेजिग्नेशन दिया था। इनफैक्ट मैं आपको बताऊँ तो ये जो आप देख रहे हो ना 630 मेंबर्स चुने गए थे, लास्ट इलेक्शन हुआ था 2018 में, तो 2018 में भी वो प्राइम मिनिस्टर बने थे इलेक्शन के बाद, जो कि एम फाइव एस मैंने आपको बताया जो सबसे बड़ी पार्टी है, उन्होंने यहां पर सेलेक्ट किया था उनको प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए। तो यहां पर जब उस समय कोएलिशन बना था तो एम फाइव एस ने right wing populist league party के साथ मिलकर यह कोएलिशन बनाया था, लेकिन एक ही वर्ष के अंदर यह कोएलिशन टूट गया और वापस से 2019 में जो अभी प्रेजेंट का कोएलिशन है सेंट्रल सेंटर लेफ्ट, उनके साथ मिलकर यह पूरा कोएलिशन चल रहा था, लेकिन फाइनली यहां पर यह वाला कोएलिशन भी जा चुका है। तो एक तरह से क्या हुआ, 2018 में इलेक्शन हुआ, फिर 2019 तक एक, एक आपका कोएलिशन चला, वो कोएलिशन अनसक्सेसफुल रहा, फिर 2020, अ, 20 में पूरा चला आपका और 2021 में वापस से रेजिग्नेशन दे दिया है। मतलब कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो तो सेम है, कांते बने हुए हैं अभी भी, लेकिन यहां पर, अ, दो बार अलग-अलग कोएलिशन के तौर पर, जैसे कि बिहार में आपको याद होगा नीतीश, अ, नीतीश सरकार जो चल रही थी आपकी, तो उन, उन, उनकी पार्टी और आरजेडी पहले यहां पर सरकार में थे, फिर आगे चलकर यहां पर बीजेपी के साथ उन्होंने ले लिया था, मतलब कि सरकार वही चल रही थी लेकिन कोएलिशन डिफरेंट हो गया था। तो ये मेन अंतर है और इसी को देखते हुए Italy के अंदर जो मीडिया है वो यहां पर इस वर्ड का यूज कर रही है, that is कॉन्ते तेर। तो ये कॉन्ते थ्री बेसिकली बोला जा रहा है, मतलब कि तीसरी कोएलिशन की सरकार आ सकती है। तो यहां पर क्वेश्चन है कि अभी प्रेजेंट में Italy को कौन चला रहा है, तो यहां पर जो प्रेसिडेंट है उनके, उन्होंने यहां पर इनवाइट किया है कि जो ऑलरेडी अभी प्राइम मिनिस्टर हैं जोसेपे, जोसेपे कांते, वो अभी भी केयर टेकर कैपेसिटी में काम करेंगे, लेकिन जो बड़े डिसीजंस हैं, सिग्निफिकेंट डिसीजंस हैं, वो नहीं ले सकते। अब आगे देखना होगा कि क्या नया कोएलिशन बनता है। अगर कोई कोएलिशन नहीं बन पाता है तो नया चुनाव होगा और फिर नई सरकार चुनकर आ सकती है। अब ये तो आगे देखने वाली बात होगी, बट I hope कि ये जो पूरा न्यूज में चल रहा था कि Italy के अंदर वहां के प्राइम मिनिस्टर ने रेजिग्नेशन दिया है, क्यों दिया है, क्या कोएलिशन है, ये सारी चीजें शॉर्ट में आपको समझ में आ गई होंगी। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आपको लेकर आया हूं। स्टार्टिंग में आपने देखा होगा जो Italy है उसके आसपास आपको बहुत सारे अलग-अलग सी देखने को मिलेंगे। तो यहां पर आपको बताना है कि कौन सा सी Italy के सराउंड में आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब कि Italy के साथ मैरीटाइम बॉर्डर शेयर नहीं करता है, कौन सा सी आपको यह बताना है। इसका जो राइट आंसर मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.